नमस्कार। तूफान ख़त्म हो गया और तूफान के जाने के साथ ही हम भी इंडोर से वापस आउटडोर में आ गए। पीछे देख पा रहे हैं आप जलचक्की, जहां पुलिस अपनी मजबूती से एक यातायात व्यवस्था संभालने की कोशिश कर रही है। तूफान के भी खूब सारे वीडियो आए, अलग अलग तरह के, अलग अलग क्षेत्र से। एक वीडियो मैंने देखा जिसमें एक पुलिसकर्मी तेज़ बारिश में अपनी उस ड्यूटी को निभाते हुए दिख रहे थे। मुझे अच्छा लगा। मुझे लगा कि ये भी एक ऐसा वर्ग है जो हर एक आपदा और विपदा में हमारे लिए डटा हुआ है। कोरोना से लेकर तूफान तक हमारे साथ खड़ा है। अभी भी जैसा मैंने बताया, पीछे जलचक्की पर पुलिसकर्मी डटे हुए हैं, ये चौबीस घंटे यहाँ रहते हैं। ऐसा यही नहीं, अगर हम राजसमंद की बात करें तो कुछ दिन पहले हमने देखा कि हमारे राजसमंद के एसपी साहब, जो मैं बताना चाहूँगा कि दो बार कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं, वो खुद मैदान में उतरे राजसमंद नाथद्वारा यहाँ जाकर यातायात व्यवस्था है, जो बे बेवजह घूम रहे थे उनको रोका, पूछा, तो डटे हुए थे वो भी। हमारे राजसमंद के एडिशनल एसपी साहब राजेश जी सर, वो भी निरंतर रूप से सक्रिय दिखाई देते हैं। इनके साथ साथ बीच बीच में खबरें छन छन कर आती रहती है। अगर जो मैंने एक बार बीच में बताया था, जैसे कि विवेक सिंह जी ने अपने साले को ही क्वारंटाइन कर दिया। एक सी आई साहब और उदयपुर के हैं अनुवंत सिंह जी, उनकी जो पोस्ट आप देख पा रहे हैं ये मेरे बाजू में, उन्होंने आगे होके कहा है कि अगर किसी को कोई ज़रूरत हो तो मुझसे मिले। ये पुलिस का एक अलग चेहरा है। हिमांशु सिंह जी, जो एक खबर आती है कि एक शव को जो कोई छूने के लिए तैयार नहीं था तो वो आगे आए। तो ये पुलिस का जो एक दूसरा पहलू है, हम चाहते हैं उससे भी हम आपको रूबरू करवाएं। राम, हमारे राजसमंद पुलिस के रतन जी केलवा वाले, वो निरंतर रूप से कोविड टीम के साथ कनेक्ट है, जो शहर में समाज सेवी कोविड का लिए अच्छा काम कर रहे हैं उनसे जुड़े हुए हैं और निरंतर रूप से अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर कोविड पेशेंट्स की मदद करते हैं। तो ये अच्छी अच्छी बातें हैं। ऐसा नहीं है कि यही लोग डटे हुए हैं, ये शहर भी उनको इतना ही प्यार करता है। जैसे मैंने कुछ समय पहले कुछ फ़ोटो देखे थे जिसमें कि शहर के कुछ युवा ये जो इस तेज़ धूप में पुलिसकर्मी हमारे लिए खड़े हैं, उनके लिए पानी की व्यवस्था करते हैं, नाश्ते की व्यवस्था करते हैं, अच्छा लगता है। आज की ये खबर है जहाँ पर मोहन कन्हैया चैरिटेबल ट्रस्ट, उनके साथ महेंद्र जी कोठारी और साथ में शैलेश जी, राज सांवरिया, इन लोगों ने मिलकर 20 ऑक्सीमीटर एसपी साहब को भेंट किए ताकि पुलिस विभाग के जो लोग डटे हुए हैं वो भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान रख सके। तो ये अच्छा लगता है जब पुलिसकर्मी शहर के लिए इस तरह डरते हैं और शहर के लोग भी उनको वापस प्यार देते हैं। हालांकि सब कुछ अच्छा ही अच्छा नहीं है, बीच बीच में खबरें छन छन कर आती है। जैसे बीच में एक पोस्ट थी जिसमें एक बुजुर्ग ने ये आरोप लगाया कि मैं अपने बच्चे के लिए दवा लेकर लेने आया था, हाथ में पर्ची थी, तय सीमा समय के अंदर आया था और उसके बाद भी मेरे साथ अभद्रता की गई। एक बीच में राहुल दीक्षित की भी पोस्ट थी, उन्होंने भी बताया कि किस प्रकार से अपने बच्चे के लिए दवा लेने जा रहे थे, उनको रोका गया, थोड़ा परेशान हुए वो भी उस वक्त। ये खबरें भी अभी व्यापारी भी कुछ आरोप लगा रहे थे मारपीट का, तो ये खबरें भी आती रहती है। हालांकि व्यापारी वाला विवाद भी निस्तारित हो गया है, ये भी पुलिस के माध्यम से ही हुआ है।
और हमें भी लगता है, हालांकि ये ज़रूर है कि इन स्थितियों में काम करना बड़ा ही मुश्किल है। काफ़ी सारे लोग दवाई और इन चीज़ों का बहाना भी बनाते हैं, मगर मैं क्योंकि पुलिस परिवार से रहा हुआ हूँ तो ये बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ कि सच और झूठ इन दोनों में अंतर पुलिस से बेहतर कोई नहीं कर सकता है। और उसके साथ एक चीज़ और होती है कि पुलिस के डंडे से ज़्यादा पुलिस की गाली थोड़ा तकलीफ देती है। तो ये थोड़ा एक भाषाई अगर थोड़ा सा संतुलन बिठा लिया जाए कि आते ही हमला बोलने की बजाय इस गाली वाली जो ये मुख्य हथियार है, मुख्य परमाणु बम, इसको बचा के रखें, व्यक्ति को परखे, पूछे, पहचाने और उसके बाद अगर आवश्यक लगे तो वो गालियों की वो स्टैंड गन चलाए तो ज़्यादा बेहतर है। अगर आ, एक निष्पक्ष रूप से कहूँ तो इसमें कोई दोहराया नहीं है कि पुलिस एक ऐसा वर्ग है जो जिस प्रकार से काम करती है, चौबीस घंटे हमारी डटी रहती है। मैंने बीच में किसी एक कवि सम्मेलन में कहा था कि काम में इक्कीस मगर सैलरी में उन्नीस हूँ, मैं भी अपने घर जाने की ख्वाहिश हूँ, मैं पुलिस हूँ। तो जो घर जाने की एक ख्वाहिश उनकी ख्वाहिश ही रह जाती है, उस ख्वाहिश को खुद तक सीमित रखे हुए वो पुलिस इन चौराहों पर डटी हुई है। ध्यान सिर्फ वही जो मैंने भाषा की मर्यादा का कहा था, अन्यथा ये शहर भी बहुत प्यार करता है और हम जानते हैं कि पुलिस विभाग हमारे लिए हमेशा डटा रहा, डटा हुआ रहता है। और अगर ये पुलिस हमारे लिए इसी तरह से डट के रहती है तो जो दृश्य आते हैं, ऐसे ही कुछ दृश्य आज हमने देखे। असम के डुबरी ज़िले के जो एसपी आनंद मिश्रा, उनका अभी ट्रांसफ़र हो गया, तो जब जा रहे थे उन घर के बाहर काफ़ी सारे लोग इकट्ठे थे और हमने जब वीडियो देखे तो लोग रो रहे हैं और इनसे कह रहे हैं कि सर मत जाइए, रुक जाइए।
Sir, one minute sir. At first of all sir, good morning sir.
नहीं नहीं thank you
So जैसे आप सर पीछे आप देख रहे हैं सर, ये सर आपके लिए है सर।
अरे अच्छा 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 तो thank you. प्रथम तो सबसे पहले आप सबको बहुत thank you for all your love. हाँ, मैं इसमें आप लोग का प्यार ही देख रहा हूँ और कुछ नहीं। I really really appreciate you right from my bottom of my heart. हाँ, but as it is you see the government has to work ना, जब सरकार का एक अपना तरीका है काम करने का, और हम सब पार्ट ऑफ द सिस्टम से। कल को I believe and I want आप भी I S I P S बनिए, आप में से बहुत लोग है ना, then we'll all be part of the same system. और ये जो सिस्टम का जो तरीका है काम करने का, इसमें इसका महानता है, है ना। And we need to respect that, because really दिल से कह रहा हूँ, I really respect each one of you and each one of your feelings. हाँ।
तो हम इस वीडियो के माध्यम से तमाम पुलिस विभाग को ये कहना चाहते हैं कि अपना ध्यान रखें, हमारे ध्यान के साथ साथ अपना भी ध्यान रखें, आप डटे रहें, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये आज हमारा एक था कि हम पुलिस को इस एपिसोड के माध्यम से धन्यवाद कहें। थोड़ा सा आगे चलते हैं खबरों की तरफ। खबरें आपने समझ रहे होंगे, कोरोना के आंकड़े मैंने नहीं बताया।
अच्छे रहे हैं कोरोना के आंकड़े, 145 हालांकि नए पॉजिटिव आए हैं, मगर 435 लोग ठीक हुए हैं। ये एक अच्छी खबर है। रिकवरी का आंकड़ा काफ़ी अच्छा है, इसी तरह से डटे रहना पड़ेगा। इनके साथ साथ जो समाज सेवा की एक मैंने बात कही, तो जो राधे कृष्णा मार्बल है ताल, उन्होंने आज शहर में कुछ व्यवस्थाओं के लिए सैनिटाइज़र, मास्क, ये चीज़ें वितरित की। हर्ष टाक, हरजेंद्र सिंह ये उस वक्त मौजूद रहे। अच्छा लगता है लोग जब इस प्रकार से मदद करते हैं। साथ में वैक्सीन से जुड़े हुए काफ़ी सारे सवाल आए। एक दो दिन से स्लॉट में थोड़ी तकलीफ आ रही थी। हमने आज पता करने की कोशिश की, वैक्सीन जो अवेलेबल है वो उस मात्रा में नहीं है कि सारे स्लॉट खोले जा सके। आज हमने जब बात की वेक्सिनेशन के प्रभारी मीणा सर से, उन्होंने हमें बताया कि उदयपुर से डिमांड की गई है, कल तक वैक्सीन आ जाएगी और परसों से सभी सभी स्लॉट उन वैक्सीन के आने के बाद पुनः एक बार शुरू होंगे। तो हम ये सूचना आपको देना चाहते हैं कि जो लोग स्लॉट के लिए परेशान हो रहे हैं उनको कल और होना पड़ेगा। परसों से यथासंभव पुनः एक बार सभी स्लॉट में आपको वैक्सीनेशन की सुविधा अवेलेबल दिखेगी। वैक्सीन को लेकर एक खबर ये भी है कि जैसे कि राजसमंद के जो नगर परिषद के पार्षद सूर्य प्रकाश जी, उन्होंने मुझको कहा, आज जब व्यापार मंडल पुलिस विभाग से मिला उस वक्त भी एक उन्होंने डिमांड रखी। कल कृषि मंडी से शंभूलाल जी ने मुझे एक सूचना दी कि वैक्सीनेशन में इस बार ये प्रयास करने पड़ेंगे कि ये लोग जो लगातार बाज़ार में या इस तरह से समाज सेवा में कोविड से जुड़े हुए मामलों में एक्टिव हैं, उन लोगों का वैक्सीनेशन पहले हो। सूर्य पार्षद साहब ने मुझे कहा कि जो समाज सेवी समाज सेवा कर रहे हैं इस काल में उनकी हो जाए, वो भी बेहतर बात है। मुझे जो व्यापार मंडल ने एक जानकारी दी कि जो व्यापारियों को लग जाए वैक्सीन, वो भी एक अच्छी बात है। और कृषि मंडी, हाँ, वहाँ पर भी एक आवश्यक है, तो प्रशासन को इस बारे में थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। एक सूचना और आई, और ये सूचना बड़ी अहम है। हालांकि हम हमेशा बात करते हैं कि राजसमंद की चिकित्सा व्यवस्था, इनके हॉस्पिटल्स, मगर जो मैं एक टीम मैंने पहले भी बताया था कि गौ सेवकों की टीम जो सतत रूप से इस मुश्किल समय में भी गौ सेवा में लगातार जुटी हुई है, उनके चारे, पानी से लेकर उनकी दवाई और उनके इलाज तक की व्यवस्था करते हैं। उनकी एक शिकायत है कि राजसमंद, राजनगर का जो ये चिकित्सालय है, जो पशु चिकित्सालय, वहाँ उनको बेहतर सुविधाएं नहीं मिल रही है। वहाँ उनको जाते ही वो सारे इंतज़ाम नहीं दिख रहे हैं जो होने चाहिए, और जो वो गौ सेवा को लेकर जाते हैं तो वहाँ जिस प्रकार से उनकी दवा की व्यवस्था होनी चाहिए, जो इंतज़ाम होने चाहिए, वो उस तरह से नहीं दिख रहे हैं। तो ये इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है कि एक जो लोग काफ़ी मुश्किल हालातों में डटे हुए हैं उनको प्रशासन थोड़ा सा सहयोग दे और वहाँ कुछ बेहतर इंतज़ाम हो ताकि इन गौ माता को थोड़ी सी राहत मिल सके। ये बड़ा ही विनम्र आग्रह है Rajsamand Express के माध्यम से। अब चलते हैं कल के जवाब की तरफ, कल मैंने पूछा था कि जो आईपीएल इस बार रद्द हुआ उसमें आखिरी मैच किसके बीच में होता, उसका परिणाम क्या रहा था। सबसे पहला जवाब भेजा है गौरव जी मल्होत्रा, कांकरोली के निवासी है, उन्होंने भेजा है। सही जवाब है पंजाब और दिल्ली कैपिटल्स के बीच का ये आखिरी मैच हुआ था और जिसे पंजाब दिल्ली ने जीता था। अच्छा है, ये बीच बीच में हम थोड़ा क्रिकेट डाल देते हैं तो ठीक है। आज जो सवाल पूछ रहा हूँ आपको गूगल पे नहीं दिखाई देगा, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि हमने पुलिस को लेकर काफ़ी सारी बातें की। तो मैं चाहता हूँ कि आप हमें आज बताएं कि राजसमंद के एसपी साहब का नाम क्या है, राजसमंद के एडिशनल एसपी साहब का नाम क्या है, और उसके साथ ये बताइए कि पूरे राजसमंद ज़िले में कितने थाने हैं और वो कौन-कौन से हैं। सवाल बड़ा है, फिर से सुन लीजिए। राजसमंद के एसपी और एडिशनल एसपी साहब का नाम बताना है, राजसमंद ज़िले में कुल कितने थाने हैं और वो कौन-कौन से हैं। जो सबसे पहले जवाब भेजेगा वो विजेता घोषित किया जाएगा। और सभी से एक आग्रह है मेरा, आप अपना जवाब भेज दीजिए, उसके बाद कृपा करके मुझे ये ना पूछे कि सही है गलत है, वो अगले एपिसोड में पता चल जाएगा। साथ में राजसमंद एक्सप्रेस से जुड़े रहे, देखते रहें, सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।